Hello guys, good morning to all of you. आज का हमारा फर्स्ट टॉपिक है GST payment procedure and secondly हम बात करेंगे प्रोविजंस एप्लीकेबल ऑन पेमेंट की। पहले प्रोसेस की बात कर लेते हैं। तो देखो प्रोसेस का मतलब क्या है कि क्या प्रोसीजर फॉलो किया जाएगा जब आप GST ki Payment करोगे। यानी हमने ये तो बात कर ली कि GST ki Payment आपने क्या किया, अपने अकॉर्डिंग सेल्फ असेसमेंट के थ्रू पता लगा ली, उसके बाद आपने रिटर्न में उसको फाइल कर दिया। पेमेंट करने के लिए आप electronic cash ledger, credit ledger का यूज़ करने वाले हो। अब उस कैश लेजर में पैसा जाएगा कैसे, कैसे आप उसके अंदर डिपॉजिट करोगे? ये तो है ठीक है बात कि आपको ऑनलाइन करवाना है कि आरटीजीएस करवाओ, नेट बैंकिंग करवाओ, कैसे भी आप जमा करवा सकते हो, बट वो होगा कैसे, आप कैसे किसके नाम पर वो जनरेट करोगे? तो बेसिकली जो आपका ये सिस्टम है GST ki Payment करने का, वो एक चलान बेस्ड सिस्टम है। यानी आपको क्या करना पड़ेगा, इलेक्ट्रॉनिकली एक चलान जनरेट करना पड़ेगा गवर्नमेंट के नाम की आपने क्या कर दी है, GST ki Payment कर दी है। डिपार्टमेंट ने पूरी कोशिश की है कि आप क्या क-, जब भी पेमेंट करोगे GST की, वो क्या कर सको, आप पेपरलेस कर सको, यानी आपको पेपर ना यूज़ करना पड़े, आपके लिए कन्वीनियंट हो, ऑनलाइन घर बैठे आप इस काम को कर सको और आपके लिए काम हैज़ल फ्री हो, यानी आपको किसी भी प्रकार की दिक्कत ना आए। जितनी भी GST की प्रोसेस है वो आपकी सारी GST नेटवर्क के थ्रू होती है, यानी GST पोर्टल पर सारा ये काम मैनेज होता है। दोबारा बोल रही हूँ, GST Payment Procedure का मतलब है कि क्या स्टेप्स फॉलो किए जाएंगे जब आप GST ki Payment करोगे। तो बेसिकली जो GST ki Payment है वो एक चलान बेस्ड सिस्टम है जो कि ऑनलाइन होता है, यानी इलेक्ट्रॉनिकली सारा काम किया जाता है और हैज़ल फ्री एक सिस्टम है जो कि GST नेटवर्क के थ्रू मैनेज होता है। बेसिकली जो GST ki Payment का प्रोसीजर है वो सिक्स स्टेप्स प्रोसेस है। छः स्टेप्स आपको फॉलो करने पड़ते हैं जब आप क्या करते हो, GST ki Payment करते हो। वन बाय वन बात करते हैं सारे स्टेप्स की। फर्स्ट है आपकी generation of challan in form GST PMT zero six, यानी सबसे पहले क्या किया जाएगा, सबसे पहले एक चलान को जनरेट किया जाएगा और वो चलान जो है वो फॉर्म GST PMT zero six में जनरेट होगा। देखो कोई भी पर्सन जिसको GST ki Payment करनी है, चाहे वो खुद कर रहा है चाहे कोई और पर्सन कर रहा है उसके बिहाफ पर, अगर आपने किसी पर्सन को ऑथराइज किया हुआ है तो वो पेमेंट करेगा, आप अपनी पेमेंट खुद भी कर सकते हो दूसरे से भी करवा सकते हो। तो जो भी पर्सन क्या करेगा, टैक्स को पे करेगा, चाहे वो अपने बिहाफ पे कर रहा है चाहे किसी और के बिहाफ पे कर रहा है, उसे क्या करना पड़ेगा, इस चालान को जनरेट करना पड़ेगा। और जो ये चालान है वो आपका GST नेटवर्क के थ्रू, GST पोर्टल के थ्रू क्रिएट होगा। आपकी मर्ज़ी है, आप चाहो तो पूरे चालान को एक साथ भी फिल कर सकते हो और चाहो तो कुछ डिटेल्स भर के उसे सेव भी कर सकते हो, यानी आपकी मर्ज़ी है कि आप उसे एक बार में भरो या थोड़ा-थोड़ा करके भरो। ज़रूरी नहीं है कि आपने एक बार पोर्टल खोल लिया तो आपको पूरा इकट्ठा ही भरना पड़ेगा या फिर आप बीच में छोड़ दोगे तो आपको शुरू से शुरू करना पड़ेगा, ऐसा नहीं है। आप जहाँ से उसको छोड़ोगे आप वहीं से कैरी कर सकते हो। अगर आपने कुछ उसमें मिस्टेक कर दी है तो उसे आप करेक्ट भी कर सकते हो, लेकिन सिर्फ तब तक जब तक आप उसको सबमिट नहीं कर देते। एक बार चना, चालान फाइनलाइज हो जाएगा, आप सबमिट कर दोगे, उसके बाद उसकी एडिटिंग पॉसिबल नहीं है। यानी कोई भी पर्सन जिसको टैक्स पे करना है वो GST नेटवर्क पोर्टल के थ्रू अपने आप को, अपने आप का चालान क्रिएट करेगा, उसकी सारी डिटेल्स को फिल करेगा, चाहे वो खुद करे चाहे ऑथराइज पर्सन करे, वो चाहे तो पूरे इंफॉर्मेशन है एक बार में भी फिल कर सकता है या पार्शली भी फिल कर सकता है, टेम्परेरी सेव करके वो आधे डिटेल्स को बाद में फिल कर पाएगा। चालान जब तक आप फाइनलाइज नहीं कर देते तब तक आप उसे एडिट कर सकते हो। एक बार आपने फाइनलाइज कर दिया उसके बाद एडिटिंग का ऑप्शन आपके पास नहीं होगा। इसके साथ साथ जब आप चालान जनरेट करते हो तो आप उसकी एक कॉपी भी अपने पास रख सकते हो, यानी आपके पास प्रिंटिंग का ऑप्शन भी वहाँ पर आपको दिखाई देगा जब आप चालान की डिटेल्स फिल करोगे कि आपने जो डिटेल्स भरी हैं आप उनको प्रिंट आउट निकाल सकते हो ताकि आप फर्दर उसको याद रख सको, आपको उसकी डिटेल्स चाहिए तो आप उनको अपने पास रख सको। जब आप क्या करोगे, इस चालान को क्रिएट करोगे तो जैसे ही आपका चालान फाइनलाइज होगा, सबमिट होगा, एक C P I N number generate होगा, यानी कॉमन पोर्टल आइडेंटिफिकेशन नंबर। जो आपका कॉमन पोर्टल है GST का, उस पे आपका एक अलग नंबर जो आपको आइडेंटिफाई करेगा कि कौन पेमेंट कर रहा है। समझने के लिए, याद रखने के लिए कि कॉमन पोर्टल पर आपका एक आइडेंटिफिकेशन नंबर क्रिएट होगा, यानी जब आप चालान भरोगे तो चालान के सबमिट होने पर आपका C P I N number create होगा। जो ये C P I N number है ये एक 14 डिजिट का नंबर होता है, यानी हर पर्सन का एक यूनिक नंबर होता है और इसमें टोटल 14 डिजिट होते हैं। जब आप क्या करोगे, G S T P M T zero six में ये 14 डिजिट नंबर का आपका C P I N create, create कर लोगे, उसके बाद आपका जो ये चालान है 15 दिन के लिए वैलिड होगा। यानी आप चालान बना लिया है आपने तो उसके 15 दिन के अंदर अंदर आपको पेमेंट करनी होती है। ऐसे नहीं चालान आज फाइनल कर दिया और पेमेंट 2 महीने बाद कर रहे हो, आपको चालान क्रिएट करने के 15 दिन के अंदर अंदर सारा काम करना होगा, क्योंकि जो चालान है एक बार जनरेट करने के बाद 15 दिन तक ही वैलिड होता है। ये था आपका first step, generation of challan in form P M T zero six. Second है Payment on the basis of temporary identification identification number. ये क्या कह रहे हैं कि आप क्या कर सकते हो, टेम्परेरी आइडेंटिफिकेशन नंबर के थ्रू भी पेमेंट कर सकते हो। ये कौन करेंगे, जो पर्सन GST में रजिस्टर्ड नहीं है। देखो हमने पहले बात की है कि आप GST में रजिस्टर ना हो तो भी आपके ऊपर फाइन लग सकता है ऑफेंसेस में। मेनली हम इस बात को वैसे डिस्कस करेंगे कि मान लो आपने किसी की मदद की है ये जानते हुए भी कि डिपार्टमेंट आपकी गुड्स को कॉन्फिस्केट करने वाला है किसी पर्सन की, और आपको पता है कि वो जो जब्त करने वाले हैं, फिर भी आप उनकी उसमें मदद कर रहे हो उसको ट्रांसपोर्ट करने में, तो उनके ऊपर भी GST डिपार्टमेंट वाले पेनल्टी लगा सकते हैं, चाहे वो टैक्स पेयर हो या ना हो GST के अंदर। तो अगर किसी भी पर्सन को ऐसे में GST भरना है, ऐसे में GST डिपार्टमेंट को कोई भी पेमेंट करनी है, तो वो टेम्परेरी आइडेंटिफिकेशन नंबर के थ्रू उस पेमेंट को कर सकता है। थर्ड स्टेप है मैंडेट फॉर्म। देखो हमने बात की थी कि आप चाहो तो किसी भी तरीके से पेमेंट कर सकते हो, debit card, credit card, RTGS, NEFT, किसी भी तरीके से कर सकते हो। तो हम जी, जो आपका एक्ट है वो क्या कहता है कि अगर आपको जो पेमेंट करनी है वो नेफ्ट के थ्रू करनी है या फिर आरटीजीएस के थ्रू करनी है, इन दोनों में से कोई भी मोड अगर आपको पेमेंट करने के लिए यूज़ करना है तो उस केस में आपको चलान के साथ साथ मैंडेट फॉर्म को भी फाइल करना पड़ेगा, और जो भी आप सबमिट करोगे, मैंडेट फॉर्म जो भी क्रिएट आप करोगे वो आपको क्या करना पड़ेगा, उसकी कॉपी को बैंक के पास सबमिट करवाना पड़ेगा। यानी जिस बैंक के थ्रू आप आरटीजीएस या नेफ्ट करवा रहे हो उस बैंक के पास आपको उस मैंडेट फॉर्म को भी जमा करवाना पड़ेगा। और जो मैंडेट फॉर्म है वो भी चलान जनरेट होने के बाद पंद्रह दिन तक वैलिड होता है, यानी जिस टाइम तक आपका चलान वैलिड होगा उसी टाइम तक आपका मैंडेट फॉर्म वैलिड होगा। जैसे ही चलान इनवैलिड होगा मैंडेट फॉर्म भी इनवैलिड हो जाएगा। इसके बाद हमारा फोर्थ स्टेप है C I N is generated and communicated. यानी देखो क्या होगा, जब भी आप क्या करोगे सक्सेसफुली पेमेंट कर दोगे, यानी गवर्नमेंट डिपार्ट गवर्नमेंट के अकाउंट में जब आपने जो पैसा सबमिट करवाया है वो चला जाएगा, तो उस टाइम क्या होगा, आपका जो वो ऑथराइज बैंक होगा जिसके थ्रू आप पेमेंट कर रहे होगे वो आपका सी I N number यानी चलान आइडेंटिफिकेशन नंबर जनरेट करेगी।
जो पहले हुआ था वो कॉमन पोर्टल का आइडेंटिफिकेशन नंबर था। अब आप क्या करोगे, जब पेमेंट कर दोगे सक्सेसफुली गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के अकाउंट में वो पैसा चला जाएगा, तो वो जो कंसर्न बैंक होगा जिसके थ्रू आपने पेमेंट की होगी वो चालान आइडेंटिफिकेशन नंबर आपका जनरेट करेगा और उसको आपके चालान के ऊपर लिख देगा, यानी जो चालान आपने बनाया था उसके ऊपर उस नंबर को नोट डाउन कर देगा कि इस पर्टिकुलर चालान के रिगार्डिंग ये नंबर जनरेट हुआ है। जैसे ही जैसे ही ये जो चालान आइडेंटिफिकेशन नंबर है जनरेट होगा और ऑथराइज बैंक इसको कम्युनिकेट करेगा, ठीक उसी टाइम पे क्या करेगा, जो जीएसटी पोर्टल वाले होंगे आपके इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में उस अमाउंट को सबमिट कर देंगे। क्योंकि सीआईएन नंबर जनरेट होने का मतलब यही है कि गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के जो अकाउंट है उसमें पैसा पहुँच चुका है और आपके पास सीआईएन नंबर आ गया है, इसका मतलब आप पेमेंट कर चुके हो, तो आपका जो पोर्टल वाले हैं वो आपके अकाउंट में उस पैसे को क्रेडिट कर देंगे कि इन्होंने इतनी पेमेंट जो है गवर्नमेंट को कर दी है। जो आपका ये सीआईएन नंबर होगा ये एक सेवनटीन डिजिट का नंबर होगा, जिसमें पहले चौदह डिजिट तो सीपीआईएन वाले होंगे, यानी कॉमन पोर्टल आइडेंटिफिकेशन नंबर वाले होंगे, और जो लास्ट के थ्री डिजिट हैं वो बैंक का कोड होगा कि किस बैंक के थ्रू पेमेंट हुई है, इस बात का उसमें इंक्लूड किया जाएगा उन तीन वर्ड्स को। जो सीआईएन है वो particular authorise bank, reserve bank वही जनरेट करेगा जिसके थ्रू आपने गवर्नमेंट को पेमेंट की है, यानी जिस पर्टिकुलर बैंक का आपने यूज़ किया पेमेंट के लिए वही उस नंबर को जनरेट कर सकता है और कोई नहीं कर सकता। दोबारा बोल रही हूँ, जैसे ही आप क्या करोगे, गवर्नमेंट को पेमेंट कर दोगे, डिपार्टमेंट के अकाउंट में पैसा चला जाएगा, ठीक उसी टाइम आपका C I N number generate होगा। सी I N number इस बात का प्रूफ है कि पेमेंट गवर्नमेंट के अकाउंट में जा चुकी है। ये एक सेवनटीन डिजिट का नंबर होगा जिसमें चौदह digit C P I N number के होंगे और तीन डिजिट बैंक के कोड के होंगे। इसको वो ऑथराइज बैंक जिसके थ्रू आपने पेमेंट की है, चाहे आरबीआई हो चाहे कोई और बैंक हो, वही इसको जनरेट करेगा और जनरेट करने के बाद वो इसकी कम्युनिकेशन करेगा, यानी इसके बारे में इंफॉर्मेशन देगा किसको, जीएसटी नेटवर्क वालों को भी प्लस टैक्स पेयर को भी, यानी जिसने पेमेंट किया उसको भी बताएगा कि आपका C P I N, C I N number generate हो गया है और ये ये है, और जीएसटी नेटवर्क वालों को बताएगा, क्योंकि जीएसटी नेटवर्क वालों को जब वो बताएगा तभी क्या करेंगे, वो उसके उस पर्टिकुलर टैक्स पेयर के अकाउंट को क्रेडिट करेंगे, उसके कैश लेजर में पैसा डालेंगे। लास्ट स्टेप है, if C I N number is not generated और कम्युनिकेटेड। कि क्या है, या तो आपने पेमेंट गवर्नमेंट को कर दी है आपके अकाउंट से, जैसे जो पेमेंट करने वाला है चाहे वो खुद कर रहा है चाहे आप किसी और से करवा रहे हो, यानी जिसके भी पर्टिकुलर पर्सन के अकाउंट से पैसा जाने वाला था उसके अकाउंट से पैसा डेबिट हो चुका है, उसके अकाउंट से पैसा कट चुका है, लेकिन फिर भी आपका जो है C I N number generate नहीं हुआ है, यानी इस बात का प्रूफ आपको नहीं मिला है कि वो पैसा गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट में चला गया है, या फिर आपका सी I N number तो जनरेट हो गया लेकिन उसकी कम्युनिकेशन जो है जी एस टी नेटवर्क को नहीं दी गई है, क्योंकि जब तक जी एस टी नेटवर्क को नहीं मिलेगी वो आपके अकाउंट में पैसे नहीं डालेंगे इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर में। तो उस केस में क्या करना होगा कि अगर आपका C I N number generate नहीं हुआ है या उसकी कम्युनिकेशन नहीं हुई है तो इस बात की इंफॉर्मेशन आपको इलेक्ट्रॉनिकली देनी पड़ेगी form G S T P M T zero seven में, यानी आप जो GST का कॉमन पोर्टल है उस पर जाकर इस फॉर्म को फिल करोगे, जिसमें आप क्या करोगे, उस बैंक को जिसके थ्रू आपने पेमेंट की है और ये जो इलेक्ट्रॉनिक गेटवे यानी जिस पाथ के थ्रू आपने पेमेंट की है उस सारी इन्फॉर्मेशन को बताना पड़ेगा। जिस particular C P I N number से आपने स्टार्टिंग किया था, यानी जो भी आपने डिपॉजिट करने के लिए प्रोसीजर इनिशिएट किया था उसकी सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर देनी पड़ेगी ताकि चेक किया जा सके कि आपके अकाउंट से पैसे डेबिट हुए हैं तो वो कहाँ गए हैं, क्या प्रॉब्लम हुई है इसके रिगार्डिंग। यानी फाइव स्टेप प्रोसेस है। पहले चालान जनरेट होगा। अगर आप क्या करने वाले हो, कोई और पर्सन हो जो GST में रजिस्टर्ड नहीं है, उसके वो टेम्परेरी आइडेंटिफिकेशन नंबर का यूज़ करके पेमेंट कर सकता है। अगर आपको नेफ्ट या आरटीजीएस से पेमेंट करनी है तो आपको मैंडेट फॉर्म बनाना पड़ेगा। उसके बाद सी I N generate होगा और उसकी कम्युनिकेशन होगी। और अगर आपका सी I N जो जनरेट या कम्युनिकेट नहीं होता है तो आपको P M T zero seven form में कॉमन पोर्टल के थ्रू इस बात की इन्फॉर्मेशन देनी पड़ेगी। ये थी आपकी GST ki Payment की प्रोसेस, कैसे आप क्या प्रोसीजर होता है। अब बात करते हैं कुछ प्रोविजंस की जो अप्लाई होते हैं जब हम पेमेंट करते हैं अंडर GST. फर्स्ट प्रोविज़न है हमारा रिफंड ऑफ इलेक्ट्रॉनिक कैश और क्रेडिट लेजर। कि देखो हमने इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर और क्रेडिट लेजर क्यों बनाए थे, ताकि हम क्या कर सकें, जो भी हमारी GST के अंदर पेमेंट बनती है, चाहे टैक्स की, इंटरेस्ट की, पेनल्टी की, फ़ी की, उसको हम पे कर सकें। तो ये क्या कह रहे हैं कि अगर क्या है पर्टिकुलर पेमेंट जो आपको GST के अंदर करनी थी वो पेमेंट करने के बाद आपके अकाउंट में कैश लेजर में या क्रेडिट लेजर में कुछ बैलेंस बचता है तो उसको क्या किया जा सकता है, रिफंड किया जा सकता है। लेकिन करना कैसे होगा, एज पर सेक्शन 54।
देखो सेक्शन 54 ज़्यादा डिटेल में मैं नहीं जाऊंगी, बट थोड़ा सा बताती हूँ कि क्रेडिट लेजर में क्योंकि आईटीसी का बैलेंस पड़ा है तो ऐसा नहीं है कि जो आईटीसी अनयूज्ड है उसको आप इनकैश कर सकते हो। आईटीसी सिर्फ कौन सा रिफंड होता है जो जिस पर्टिकुलर सामान पे आपने क्या दिया था, इनपुट पर टैक्स दिया था, बट उसका सामान उस यूज़ का यूज़ आप एक्सपोर्ट के लिए करने वाले हो, तो एक्सपोर्ट जीरो रेटेड सप्लाई है, तो उसके इनपुट पर आपने जितना भी टैक्स दिया था वो आपको रिफंड मिल जाता है। ये आपका सेक्शन 54 कहता है। और जो इलेक्ट्रॉनिक कैश में पड़ा है वो तो डायरेक्टली आपको रिफंड मिल सकता है कि आपने पैसा ही जमा करवाया अलग से, तो आप उसका जो रिफंड है सेक्शन 54 के अकॉर्डिंग इनका ले सकते हो। सेकंड है आपका passing the full incidence of tax. ये क्या कह रहे हैं कि जब तक क्या है आप इससे अलग कुछ प्रूफ नहीं कर देते कि आपने, चलो यहाँ पर डायरेक्ट नहीं जाती हूँ, पहले इसका मतलब बता देती हूँ, ऐसे कंफ्यूज हो जाओगे। Passing the full incidence of tax का मतलब होता है कि टैक्स का बर्डन कौन बियर करने वाला है। तो ये क्या कह रहे हैं कि अगर कोई पर्सन क्या करता है, किसी भी गुड्स पे, सर्विसेज पे या दोनों के कॉम्बिनेशन पर सीजीएसटी एक्ट के अंदर कोई भी टैक्स पे करता है, तो माना जाएगा कि उसने क्या किया होगा, इसका फुल इंसिडेंस, पूरा का पूरा बर्डन किसी और पर डाल दिया होगा। यानी मान लो मैं होलसेलर हूँ, मैं मैन्युफैक्चर से सामान खरीदूंगी, मैं GST दूंगी, लेकिन फिर मैं उस सामान को रिटेलर को बेच दूंगी, तो मेरे, मैंने तो जो GST दिया था वो मैं उससे उतना वापस ले लूँगी। यानी जो अल्टीमेट बर्डन है हम कहते हैं कस्टमर बियर करेगा। तो जब तक आप ये नहीं दिखा देते कि आपने एक्चुअल में उस सामान को खुद ही कंज्यूम किया है, तब तक ये माना जाएगा कि आपने क्या किया होगा, उस बर्डन को किसी और पर शिफ्ट किया होगा, यानी आपने सिर्फ पेमेंट इकट्ठी की होगी, कलेक्ट की होगी, आपके पास से कुछ भी पैसा नहीं गया है। थर्ड है आपका interest on delayed payment of tax. ये क्या कह रहे हैं कि अगर क्या है कोई भी पर्सन जो कि लायबल था कि वो क्या करे, गवर्नमेंट को टैक्स पे करे, अगर वो क्या करता है रिक्वायर्ड टाइम में, यानी जितने टाइम में उसे वो पेमेंट करनी चाहिए थी टैक्स की, वो नहीं करता है, तो उसे क्या करना पड़ेगा, इंटरेस्ट भी उस पर्टिकुलर पैसे के ऊपर देना पड़ेगा, यानी उस टैक्स पर उसे इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। और वो जो इंटरेस्ट है उसकी रेट 18% तक हो सकती है, यानी अप टू 18% तक आपके ऊपर इंटरेस्ट लग सकता है। और जो ये इंटरेस्ट है ये कब से काउंट किया जाएगा, जो ड्यू डेट थी उस पर्टिकुलर अमाउंट को, उस पर्टिकुलर टैक्स को पे करने की, उससे नेक्स्ट डे से, यानी जैसे मंथली पेमेंट की टाइम क्या होता है, रिटर्न भरने का नेक्स्ट मंथ की 20 और पेमेंट का टाइम भी फिर रिटर्न वाला ही होता है, यानी नेक्स्ट मंथ की 20। तो ट्वेंटी फर्स्ट से आप काउंट करना स्टार्ट करोगे और जितने दिन डिलेड हुआ होगा उसके ऊपर 18% के हिसाब से कैलकुलेट करोगे। अप टू 18% है, इससे कम भी हो सकता है किसी के लिए कि कितना पर्टिकुलर इंटरेस्ट बनता है, और इतना ही इंटरेस्ट के साथ आपको डिपार्टमेंट को पेमेंट करनी पड़ेगी।
नेक्स्ट है इंटरेस्ट ऑन अनड्यू और एक्सेस आईटीसी क्लेम। ये ऊपर वाला आपका मेंशन था अंडर सेक्शन 50 और ये आपका है सेक्शन 50 के सब सेक्शन 3 में। ये क्या कह रहे हैं कि अगर कोई पर्सन क्या कर लेता है अनड्यू, यानी ज़रूरत जितना बनता नहीं था, जितना उसका अभी तक ड्यू नहीं हुआ था, या फिर एक्सेस जितना उसका बना हुआ है उससे किसी भी तरीके से आईटीसी ज़्यादा ले लेता है, यानी समझने पे जाओ तो जितना आपको आईटीसी लेना चाहिए था उससे ज़्यादा आईटीसी आप क्लेम कर लेते हो और उसके अकॉर्डिंग ही टैक्स को पे कर देते हो, तो जितना आपने एक्सेस आईटीसी लिया था, यानी जितनी आपने अपने आउटपुट टैक्स लायबिलिटी में ज़्यादा रिडक्शन ली थी, उस पर्टिकुलर अमाउंट पर भी आपको क्या करना पड़ेगा, अप टू 24%। देखो एग्जैक्ट रेट क्या होगी वो गवर्नमेंट काउंसिल की रिकमेंडेशन पर डिसाइड करेगी, बट अप टू यानी मैक्सिमम 24% तक वो रेट हो सकती है। आपको क्या करना पड़ेगा, जितना भी आपने एक्सेस या अनड्यू आईटीसी लिया था उस पर्टिकुलर अमाउंट पे आपको 24% के हिसाब से विद इंटरेस्ट पेमेंट करनी पड़ेगी। यही चार प्रोविजंस थे आपके जो GST Payment पे अप्लाई होते हैं कि आप रिफंड ले सकते हो इलेक्ट्रॉनिक कैश क्रेडिट लेजर का अकॉर्डिंग टू सेक्शन 54। जब तक आप इस बात को प्रूव नहीं कर देते कि आपने उस पर्टिकुलर चीज़ को खुद कंज्यूम किया, तब तक माना जाएगा कि आपने टैक्स का इंसिडेंस किसी और पर डाला होगा। अगर आप लेट पेमेंट करते हो तो आपको टैक्स पर इंटरेस्ट देना होगा, और अगर आप एक्सेस या अनड्यू आईटीसी क्लेम करते हो तो उसके ऊपर भी आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। I hope आपको प्रोसीजर एंड प्रोविजंस दोनों क्लियर हुए होंगे। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग T D S and T C S के बारे में बात करेंगे कि जो TDS ki Payment है उसके ऊपर कौन से प्रोविज़न अप्लाई होते हैं और जो टीसीएस है उसके ऊपर कौन से प्रोविज़न अप्लाई होते हैं। आज के लिए इतना ही, thank you.